राजनीति में एक बड़ी मशहूर बात कही जाती है, जब तक चावल पकी नहीं, तब तक चावल किसी की नहीं। कहने का मतलब है दोस्तों, ये है कि चूल्हा किसी का भी हो सकता है, हांडी किसी की भी हो सकती है, लेकिन चावल किसका होगा, ये तो उसके भात पर ही तय होगा। कब कौन किस पाले में चला जाए, जब जमाई देवर हो जाए, कहा नहीं जा सकता। बिहार में नीतीश कुमार के पलटवार राजनीति के बाद अब बारी उत्तर प्रदेश में एक बड़े राजनीतिक ब्रेकअप की हो चुकी है दोस्तों। धुंधली तस्वीरें लगभग साफ़ हो रही है कि उत्तर प्रदेश के दो लड़के अब अलग हो सकते हैं। कौन कौन? पूर्व प्रधानमंत्री और किसान नेता चौधरी चरण सिंह के पोते एवं छोटे चौधरी एवं उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री चौधरी अजीत सिंह के बेटे जयंत चौधरी अब सपा का हाथ छोड़कर भाजपा का हाथ थामने की तैयारी में है प्यारे दोस्तों। उत्तर प्रदेश की राजनीतिक पारा तूफ़ान उफान पर है। इंडी गठबंधन के विकेट भाजपा ऐसे इतनी आसानी से गिराते चलेगी, इसका अंदाज़ा ये इंडिया वाले तो दूर न्यूट्रल पत्रकार भी नहीं लगा पा रहे हैं। ये इंडी गठबंधन के जो संभावित रिश्तेदार रालोद का ब्रेकअप की ओर आगे बढ़ रहा है ना, उसकी सुगबुगाहट इस बात से लग रही है कि चौधरी अजीत सिंह की एक बड़ी प्रतिमा का अनावरण होना था। लेकिन रालोद प्रमुख जयंत चौधरी जी ने अनावरण कार्यक्रम अभी रुकवा दिया है और कहा है कि इसका अनावरण देश के बड़े नेता करेंगे। अब ये बड़े नेता का इशारा किधर है, यह राजनीति समझने वाले ही जानते हैं। ये गठबंधन में उत्तर प्रदेश की कमान समाजवादी पार्टी के हाथों है और समाजवादी के लिए रालोद उसका हाथ पैर है। सपा ने रालोद के लोकसभा के लिए सात सीटों का ऑफ़र दिया, लोकसभा 2024 के लिए। अब ये सात सीटें कौन थी? जरा ध्यान से सुनिए, वीडियो बहुत इंफॉर्मेटिव है, ध्यान से देखिए, बहुत दिलचस्प है। लाइक का बटन दबा दीजिए और पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो फॉलो का बटन भी प्रेस कर दीजिएगा। अब आप जानते हैं ये सात सीटें कौन है। दोस्तों, ये सीटें हैं कैराना, मुजफ्फरनगर, बागपत, मेरठ, हाथरस, मथुरा और फतेहपुर सीकरी। रालोद को ये सीटें देकर सपा ने एक पेंच ये फंसा दी कि इनको अपने टिकट पर तीन सपा उम्मीदवार उतारने होंगे, यानी कि घोड़ी रालोद की और दुल्हा सपा का। सपा कैराना, मुजफ्फरनगर और बिजनौर सीट पर रालोद के सिंबल पर अपना कैंडिडेट उतारना चाहती थी। रालोद ने फिर बिजनौर छोड़ अमरोहा पर दावा ठोका और फिर मामला वहीं फंस गया। तो ना तो रालोद अपने सिंबल पर सपा के उम्मीदवार उतारना चाहता था और ना बात ही बन रही है आगे कुछ इस तरह से। फिर रालोद ने सपा के साथ हाथ मिलाना छोड़ा।
और अब धीरे धीरे आवश्यक दूरी भी बना रही है। तो संभव है कि सीट का बंटवारा बहाना हो। रालोद का झंडी में के झंडी के डूबते जहाज़ से कूदने के लिए। क्यों? क्योंकि राजनीति की जो प्राणवायु है ना, वो सीट नहीं है, बल्कि जीत है। और दिशाहीन इंडी गठबंधन कहीं से भी जीत कर 2024 में सत्ता पर वापस नहीं करने वाली। ये तो देखिए हम सभी को पता है कि 2024 में क्या होने वाला है, लेकिन ये जो आपस खिचड़ी पक रही है उसका क्या कर सकते हैं। आगे सुनिए, पूर्व प्रधानमंत्री चौधरी चरण सिंह, पूर्व मुख्यमंत्री चौधरी अजीत सिंह के बाद जयंत चौधरी के हाथ में रालोद बीते दो चुनावी टर्म्स को से सत्ता सुख को तरसी हुई है। और अगर इस बार भी वही बात रालोद के साथ दोहराती है, निश्चितता ही चली जाएगी। पश्चिमी उत्तर प्रदेश की ज़मीन धीरे धीरे चौधरी साहब के पैरों के तले से खिसक रही है और अगर ये पूरी तरह से खिसक गई तो यह बात भी ठीक नहीं होगी। तो जयंत चौधरी अब जीतने का मन बना चुके हैं, सत्ता में पुनः वापसी का मन बना चुके हैं और अभी भी राजनीतिक परिदृश्य में सिर्फ़ मोदी की गारंटी है जो 24 कैरेट गोल्ड की तरह बिकता है भैया। अब ऊँट इस करवट बैठेगा और छोटे चौधरी की प्रतिमा का अनावरण कौन बड़े नेता करेंगे, ये तय करने का जिम्मा जयंत चौधरी को है। और हमें लगता है कि जयंत चौधरी एक बार मोदी जी को बढ़िया, एक बढ़िया समय देखकर ये गिफ्ट करेंगे। ये बढ़िया समय तब हो सकता है जब राहुल गांधी की न्याय यात्रा उत्तर प्रदेश की परिधि में घुसेगी। ओ हो हो हो, राजनीति का ककहरा जिसमें प्रधानमंत्री की गोद में पड़ा हो और ऐसे प्रधानमंत्री की गोद में पढ़ा जो जिन्हें कुर्सी किसी की मेहरबानी और विरासत में नहीं मिली हो, चुनाव के प्राणवायु से परिचित होता ही है। राहुल गांधी समझ नहीं पा रहे हैं कि या उनकी मित्र मंडली उनको सलाह नहीं दे पा रही, ये तो पता नहीं, लेकिन 2024 के लिए उनकी टीम की तैयारी में कोई खास कसाव नहीं दिख रहा है दोस्तों। लगातार बिखर रही गठबंधन के साधने की जगह वो न्याय यात्रा किए ही जा रहे हैं, किए ही जा रहे हैं। नीतीश कुमार पाला बदल चुके हैं, ममता बनर्जी पहले ही अंगूठा दिखा चुकी हैं, हेमंत सोरेन जेल में हैं, केजरीवाल जेल जाने की तैयारी में और अब जयंत चौधरी छोड़ने की तैयारी में है। भाजपा को चुनौती देने के लिए एक साथ आई टीम अब पूरी तरह से बिखर चुकी है। अब बस देखना ये है कि कब ये घोषणा कर फाइनल ब्रेकअप को सार्वजनिक कर देते हैं। हम तो इस फाइनल ब्रेकअप के इंतज़ार में हैं। बाकी ये अंग्रेज़ी सिस्टम से निभाने वाले ये जो वैलेंटाइन वीक चल रही है, इसको लेकर भी बहुत सारी बातें होती है। तो उस वैलेंटाइन का तो हमें पता नहीं, पर इस गठबंधन के वैलेंटाइन के बाद के ब्रेकअप का हम इंतज़ार कर रहे हैं। बाकी आपको क्या लगता है मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में। कितना ज़बरदस्त खबर लगा आपको ये सुनकर हँसी आई। राहुल गांधी के न्याय यात्रा के बारे में आपका क्या विचार है? इन सभी पे विमर्श करके मुझे कमेंट बॉक्स में अपनी राय लिख डालिए और यूँ ही चैनल पे बने रहें, अपना प्यार देते रहें। जय हिंद, वंदे मातरम।